नमस्कार दोस्तों, IndiNews Entertainment में आप लोगों का स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त सुप्रतिम। दोस्तों, आप लोग तो सभी जानते हैं कि cricket एक बहुत ही दिलचस्प खेल है, बल्लेबाजों का है और गेंदबाजों का। जब बल्लेबाज किसी ब-, गेंदबाजों की धुलाई करता है तो ब-, बल्लेबाज भी बहुत ही बेहतरीन सेलिब्रेट करते हैं, और दूसरी तरफ कोई गेंदबाज जब किसी बल्लेबाज को आउट करता है, उनके भी सेलिब्रेशंस जो है देखने लायक हैं। तो दोस्तों, हम आज कुछ ही ऐसे से सेलिब्रेशन आपको दिखाएंगे जिसे देखकर आप लोग हो जाएंगे एंटरटेन्ड। तो दोस्तों चलिए अब बात करते हैं पाकिस्तान के तेज गेंदबाज Hasan Ali के बारे में। वैसे Hasan Ali तो काफ़ी मशहूर है अपनी गेंदबाजी की वजह से। ये किस्सा है 2018 जुलाई के महीने का, जब पाकिस्तान की टीम जिम्बाब्वे के दौरे पर गई थी। दूसरा वनडे मैच चल रहा था बुलेवायो में, जहां उन्होंने जिम्बाब्वे के बल्लेबाज रायन मारे को बोल्ड आउट कर दिया था। अब बोल्ड आउट करने के बाद वो नीचे से उछलकर इस तरह से उछले, खुशियां मनाने गए, सेलिब्रेट करने गए कि जैसे वो उड़ेंगे। लेकिन उसके बाद जो हुआ, उनके बाएं गर्दन पर मोच आ गई। मोच आने के बाद पाकिस्तान के विकेटकीपर सरफराज अहमद हंस पड़े। इसलिए कहते हैं ये ओवर जो सेलिब्रेशन है कभी-कभी भारी पड़ जाता है, इसलिए हमेशा याद रखेंगे कि ऐसा ना करें। ये तो गई Hasan Ali की बात। अब चलिए दूसरे तेज गेंदबाज की बात करते हैं। अब जानते हैं इनका नाम क्या है? चलिए हम ही बोल देते हैं। इनका नाम है Sheldon Cottrell. ये वेस्ट इंडीज टीम से खेलते हैं और ये जब भी किसी बल्लेबाज को आउट करते हैं उसके बाद दो कदम आगे आकर ऐसे सबको Salute करते हैं। मैंने तो धीरे से किया, लेकिन वो और जोश के साथ करते हैं। ऐसा लगता है कि वो दर्शकों को इज्जत देना चाहते हैं। क्या पता वो मुझे भी इज्जत देना चाहते हो। चलिए अब तीसरे गेंदबाज की बात करते हैं, Tabraiz Shamsi, जो दक्षिण अफ्रीका टीम से खेलते हैं। Tabraiz Shamsi बाएं हाथ के स्पिन गेंदबाज है। आप लोग जानते हैं वो बाएं हाथ के क्या है, लेफ्ट आर्म चाइनामैन बॉलर है, मतलब बाएं हाथ के लेग ब्रेक बॉलर हैं वो। जब उन्होंने एक बार शिखर धवन को आउट किया था, आउट करने के बाद वो अपना जो बूट है उतार के किसी को फोन लगा रहे थे। जानते हैं किसको लगा रहे थे? इसके लिए आपको आखिर तक बने रहना पड़ेगा मेरे साथ। लेकिन सिर्फ यही नहीं, वो अपने लोकल टूर्नामेंट एमएसएल में जब एक बल्लेबाज को उन्होंने आउट किया था, अपने जेब से रुमाल निकाल के एक जादू की छड़ी बना दी। तो सिर्फ वो क्रिकेटर नहीं, वो जादूगर भी हैं। तो दोस्तों चलिए अब बात करते हैं वेस्ट इंडीज के दूसरे तेज गेंदबाज Kesrick Williams के बारे में। ये जब भी किसी बल्लेबाज को आउट करते हैं, इनको डांस करना बहुत पसंद है। जैसे आप लोगों को तो शायद पता ही है कि वेस्ट इंडीज के बहुत ही मशहूर डांस है कलिप्सो डांस। ये जब भी मेरे ख्याल में इनको cricket से ब्रेक मिलता है, वो शायद यही कलिप्सो डांस करते होंगे। मैं एक बार कैरिबिया आइलैंड में गया था, शायद मैंने इनको देखा है। चौंक गए ना आप दोस्तों? जी नहीं, वो सौभाग्य प्राप्त मुझे अभी तक नहीं हुआ, शायद किसी दिन हो जाए तो शायद उनसे मुलाकात भी हो जाएगी। चलिए दोस्तों अब और एक मशहूर गेंदबाज के बारे में बात करते हैं। इनका नाम है Imran Tahir, दक्षिण अफ्रीका के मशहूर लेग स्पिनर। वैसे तो आप लोग शायद जानते होंगे, अगर किसी को शायद पता है और किसी को नहीं पता, कि वो पाकिस्तान अंडर 19 टीम के लिए भी खेल चुके हैं। वो पैदा लाहौर में हुए थे, लेकिन दक्षिण अफ्रीका में आके बस गए। वो जब भी किसी बल्लेबाज को आउट करते हैं, पूरे मैदान के चक्कर लगाते हैं और साथ ही साथ ऊपर वाले का शुक्रिया अदा करना भी नहीं भूलते। और ऐसे चक्कर लगाते हैं कि जैसे उनकी जो इच्छा है पूरे विश्व को घूमने की, वो पूरा उन्होंने कर लिया हो। और दोस्तों मेरे ख्याल में अगर वो क्रिकेटर नहीं बनते तो शायद टूर गाइड ज़रूर बनते। जैसे मैंने आपसे कहा था कि मैं कैरिबिया जाने वाला हूँ, अगर मैं कभी वहाँ पे जाऊँ, पता नहीं वो मुझे वहाँ पे मिल जाते, और आपको भी मिल जाता है आपका जवाब। Tabraiz Shamsi जो अपना बूट उतार के फ़ोन लगाते हैं, जानते हैं वो किसको फ़ोन लगाते हैं? वो कोई और नहीं, Imran Tahir ही हैं, क्योंकि Imran Tahir ही है Tabraiz Shamsi के बचपन के हीरो। तो दोस्तों ये थे हमारे ओर से गेंदबाजों के कुछ शानदार सेलिब्रेशंस। इनमें से आप लोगों को कौन सा अच्छा लगा हमारे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर भेजिए, और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो दोस्तों फिलहाल के लिए आज मैं सुप्रतिम आप लोगों से विदा लेता हूं। मुलाकात होगी बहुत जल्दी कुछ और मज़ेदार वीडियो के साथ। नमस्कार।